डियर स्टूडेंट्स, आज हम पॉलीपेटली की एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैमिली क्रूसीफेरी या Brassicaceae के बारे में पढ़ेंगे। इस फैमिली को हिंदी में सरसों कुल और इंग्लिश में मस्टर्ड फैमिली भी कहते हैं। इस फैमिली का पुराना नाम क्रूसीफेरी है और वह इसलिए रखा गया था क्योंकि इस फैमिली के पादपों के पुष्पों में कोरोला क्रूसीफॉर्म पाया जाता है, परंतु इसका नया नाम Brassicaceae रखा गया है और वह इसलिए रखा गया है क्योंकि ICBN के अकॉर्डिंग प्रत्येक फैमिली के नाम का अंत सफिक्स एसी से होता है, इसलिए इस फैमिली के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वंश ब्रेसिका के नाम के आधार पर इस फैमिली का नाम Brassicaceae रखा गया है। अब हम इस फैमिली के सिस्टमेटिक पोजीशन या वर्गीकृत स्थिति के बारे में देखते हैं, जो बेंथम एंड हुकर के अनुसार इस प्रकार से है। डिवीज़न या प्रभाग एंजियोस्पर्मी, सब डिवीज़न या उपप्रभाग डाइकोटिलिडनी, क्लास या वर्ग पॉलीपेटली, श्रेणी या सीरीज थैलेमीफ्लोरी, गण या ऑर्डर पेराइटेलीज, कुल या फैमिली Brassicaceae अथवा क्रूसीफेरी। अब हम इस फैमिली के प्राप्ति स्थान और वितरण के बारे में देखते हैं। अकरेंस एंड डिस्ट्रीब्यूशन। यह कुल Brassicaceae अथवा क्रूसीफेरी द्विबीजपत्री पादपों का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कुल है और बड़ा कुल है। इसमें लगभग 375 वंश और उनकी लगभग 3200 जातियां सम्मिलित हैं। इंडिया में इस फैमिली का प्रतिनिधित्व इक्यावन वंश एवं 138 जातियों के द्वारा होता है। इस कुल के सदस्य प्राय विश्व के सभी भागों में पाए जाते हैं, फिर भी उत्तरी शीतोष्ण या नॉर्थ टेम्परेट क्षेत्र में ये विशेष रूप से पाए जाते हैं। इस कुल के अधिकांश सदस्य पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं, परंतु कुछ जातियां उत्तरी भारत में मैदानी एवं शुष्क क्षेत्रों में भी पाई जाती हैं। इसके कुछ सदस्य जैसे नास्टर्शियम ऑफिसिनेल, सुबुलेरिया एक्वेटिका इत्यादि जलीय पादप या हाइड्रोफाइट्स हैं। अब हम फैमिली Brassicaceae के कुछ विशिष्ट लक्षण या विभेदक लक्षण या डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स के बारे में पढ़ते हैं। प्रायः एक वर्षीय या द्विवर्षीय शाक होते हैं ये प्लांट और श्रब एवं वृक्ष प्रायः अनुपस्थित होते हैं। इन पादपों में तीखी गंध वाला जल समान रस पाया जाता है। सेकंड कैरेक्टर है कि पर्ण के बारे में क्रूसी फैमिली Cruciferae फैमिली में पाए जाने वाले पादपों के पर्ण सरल या सिंपल, वीणाकार या लाइरेट, एकांतरित या ऑल्टरनेट, अननुपर्णी या एक्स एक्स स्टिपुलेट होते हैं। वीणाकार या लाइरेट पर्ण इस प्रकार से होते हैं, इस प्रकार से। कि उनमें एक बड़ी अंतस्थ पाली पाई जाती है या टर्मिनल लोब पाया जाता है और ये जो हैं छोटे-छोटे पार्श्व लोब पाए जाते हैं। इस प्रकार की लीफ को जो कि वीणा के आकार की होती है, हम वीणाकार या लाइरेट लीफ कहते हैं। थर्ड कैरेक्टर है कि फैमिली Cruciferae में पुष्पक्रम असीमाक्षी असीमाक्ष या रेसिमोस रेसीम या समशिख, जिसे हम कोरिम्ब भी कहते हैं, पाया जाता है। रेसीम व कोरिम्ब दोनों ही रेसिमोस प्रकार के इन्फ्लोरिसेंस हैं या असीमाक्षी प्रकार के इन्फ्लोरिसेंस है। रेसीम में पुष्पावली वृंत लगातार वृद्धि करता चला जाता है और इसकी वृद्धि असीमित होती है। इसके ऊपर की तरफ छोटे फ्लावर्स लगे हुए होते हैं और नीचे की तरफ बड़े फ्लावर्स लगे हुए होते हैं। इस प्रकार से फ्लावर्स ऑल्टरनेटली लगे हुए होते हैं इस तरह से। और फ्लावर्स जो होते हैं वो व्रंत वाले होते हैं। ये फ्लावर का व्रंत या पेडिसिल है तो फ्लावर्स व्रंत वाले होते हैं। ये फ्लावर्स जो होते हैं वो एक्रोपीटल या अग्राभिसारी क्रम में व्यवस्थित होते हैं, अर्थात जो पुष्पावली ग्रंथ है या पेडेंकल है उसके ऊपरी सिरे पर या प्लांट के दूरस्थ सिरे पर छोटे फ्लावर होते हैं और फ्लावर प्लांट के समीपस्थ सिरे पर मैच्योर या बड़े फ्लावर होते हैं। और पुष्पावली वृंत जो होता है उसकी ग्रोथ असीमित होती है। तो हम इस तरह के इन्फ्लोरिसेंस को रेसीम इन्फ्लोरिसेंस कहते हैं। सेकेंड इन्फ्लोरिसेंस है कोरिम्ब, जो भी, जो कि इस फैमिली में पाया जाता है। कोरिम्ब इन्फ्लोरिसेंस में पुष्पावली वृंत की वृद्धि यहाँ भी असीमित होती है और लेकिन यहाँ पर जो फ्लावर्स हैं वो इस प्रकार से अरेंज्ड होते हैं कि नीचे के फ्लावर्स का वृंत या पेडिसिल बड़ा होता है और ऊपर के फ्लावर्स का वृंत छोटा होता है। इस तरह से सभी फ्लावर्स जो होते हैं वो एक ही तल पर आ जाते हैं। तो इस तरह के इन्फ्लोरेसेंस को हम कोरिम्ब कहते हैं। इसके अलावा जो नेक्स्ट कैरेक्टर है वो ये है कि Family Cruciferae में जो कोरोला है वो टेट्रामेरस होता है, अर्थात चार दल पाए जाते हैं और ये चारों दल जो होते हैं ये क्रूसीफॉर्म के रूप में अरेंज्ड होते हैं। फिफ्थ कैरेक्टर है पुमंग में या एंड्रोशियम में पुंकेसर प्राय चतुर् चतुर्दीर्घी या टेट्राडाइनेमस होते हैं। चतुर्दीर्घी से हमारा तात्पर्य यह है कि फ्लावर में छह स्टेमन्स होते हैं, जिनमें से बाहरी चक्र में दो स्टेमन और भीतरी चक्र के अंदर चार स्टेमन्स होते हैं। ये जो बाहरी चक्र में दो स्टेमन्स होते हैं वे पार्श्व पुंकेसर होते हैं और जो भीतरी चार होते हैं और वो बड़े भी होते हैं, उनकी पोजीशन अग्र पश्च या एंटीरियो पोस्टीरियर होती है। नेक्स्ट कैरेक्टर है कि इस फैमिली के जो प्लांट्स के जो जायांग होते हैं वे द्वि द्विअंडपी या बाइकार्पिलरी, युक्तांडपी या सिनकार्पस, एक कोष्ठकीय या यूनिलॉक्यूलर ओवरी पाई जाती है, परंतु ओवरी के अंदर बाद में कूटपट या रेप्लम, फॉल्स सेप्टम की उपस्थिति के कारण ओवरी यूनिलॉक्यूलर से बाइलॉक्यूलर या द्विकोष्ठीय हो जाती है। फैमिली के मेंबर्स में बीजान्यास भित्तीय पाया जाता है या पेराइटल होता है। फल सिलिकुआ या सिलिक्यूला होता है।